Hello everyone, good morning all of you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्ण सभी को। तो दोस्तों आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Naukri Aspirant में। आज हम डिस्कस करेंगे 23 फरवरी 2024 की DailyCurrentAffairs, जो आपके आने वाले हर एग्जाम जैसे कि SSC GD हुआ, UP Police का हुआ, एमटीएस का हुआ या रेलवे का हुआ, कोई भी एग्जाम हुआ, हर एग्जाम के लिए ये Current Affairs काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके लिए। तो वीडियो में एंड तक बने रहना हमारे साथ। तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। यह था कल का क्वेश्चन जिसका आंसर आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन था कि हाल ही में काजी नेमू को किस राज्य के राज्य के फल के रूप में मान्यता दी गई है? आंसर था असम राज्य के काजी नेमू को राज्य के फल के रूप में मान्यता दी गई है। अब हम देखते हैं 22 फरवरी 2024 के रिवीजन क्वेश्चन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में श्री कल्कि धाम मंदिर की आधारशिला रखी है? तो वो रखी है उत्तर प्रदेश राज्य में। भारतीय टीम ने टेस्ट क्रिकेट में सबसे बड़ी जीत किस देश के खिलाफ दर्ज की? इंग्लैंड के खिलाफ। अट्ठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए किसे नामित किया गया है? तो गुलजार और जगतगुरु रामभद्राचार्य को नामित किया गया है। मतदाता जागरूकता अभियान के तहत पंजाब के स्टेट आइकॉन के रूप में किसे नामित किया गया है? शुभमन गिल को। ग्यारहवां अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली महोत्सव कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो ये महोत्सव आयोजित किया जा रहा है चंडीगढ़ में। किस शहर में इंडेक्स एक्स शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो ये सम्मेलन आयोजित किया गया है नई दिल्ली में। किस आरपीएसएफ कांस्टेबल को जीवन रक्षा पदक से सम्मान दिया गया है? तो वो है शक्तिकांत कुमार को जीवन रक्षा पदक से सम्मान दिया गया है। हाल ही में हिमालयन बास्केट की शुरुआत किस राज्य से की गई है? उत्तराखंड राज्य से। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है 21 फरवरी को। और किस शहर में उत्तर भारत के पहले पिज्जा एटीएम का अनावरण किया गया है? तो वो किया गया है चंडीगढ़ शहर में। अब हम देखते हैं आज की Current Affairs. हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इसका, किस शहर में भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया गया है? तो बताइए फ्रेंड, किस शहर में किया गया है पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, संबलपुर में। कहाँ पर किया गया है? संबलपुर में किया गया है। और किसने किया है? तो केंद्रीय शिक्षा और विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। कौन है केंद्रीय विकास मंत्री, शिक्षा मंत्री? धर्मेंद्र प्रधान। उन्होंने ओडिशा के संबलपुर में भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, नई दिल्ली के किस अस्पताल में उत्तर भारत के पहले स्किन बैंक का उद्घाटन किया गया है? तो वो किया गया सफदरजंग अस्पताल में। उत्तरी पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो ये किया गया गुवाहाटी शहर में। नागालैंड में स्थित भारत के पहले गांव का दौरा करने वाले पहले केंद्रीय मंत्री कौन बने? तो वो है एल मुरुगन।
किस शहर में ग्रीन पोर्ट ऑफ शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो वो किया गया गुरुग्राम शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास फोर 2024 का आयोजन किया गया है? तो किस देश में किया गया है ये शांति अभ्यास शांति प्रयास फोर 2024 का आयोजन? तो आंसर इसका बी, नेपाल देश में किया गया है इस अभ्यास को, जिसका नाम है शांति प्रयास फोर। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, भारतीय नौसेना ने किस चौथे पनडुब्बी रोधी युद्ध विमान को लॉन्च किया है? तो वो है अमिनी, अमिनी पनडुब्बी रोधक विमान को लॉन्च किया है। भारतीय नौसेना के किस नवीनतम स्वदेशी मिसाइल विध्वंस पोत का अनावरण किया गया है? तो वो है सूरत, सूरत नवीनतम स्वदेशी मिसाइल विध्वंस का अनावरण किया गया है। भारत में भारतीय तटरक्षक बल किस जहाज को सेवामुक्त कर दिया है? तो वह संग्राम जहाज को सेवामुक्त किया है। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और किस देश के साथ किया गया है? तो ये किया गया भारत और श्रीलंका के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य में एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय महोत्सव समक्का सरक्का मेदाराम जथारा शुरू किया गया है? तो बताइए फ्रेंड्स आंसर इसका, किस राज्य में शुरू किया गया है ये महोत्सव जिसका नाम है समक्का सरक्का मेदाराम जथारा? आंसर इसका डी, तेलंगाना राज्य में। तेलंगाना राज्य में किया गया है एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय महोत्सव जिसका नाम है समक्का सरक्का मेदाराम, तेलंगाना के मुलुगु जिले में। कौन से? मूल मुलुगु मुलुगु जिले में ये महोत्सव आयोजित किया गया है, जो कि एक जनजातीय महोत्सव है जिसमें हजारों भक्तों ने जनजातीय देवताओं की पूजा की है। एक जनजातीय देवता है। इसमें लोग क्या करते हैं, तेलंगाना के लोग एक मूर्ति को लाल कपड़े में ढककर उसको हल्दी और जो सिंदूर का जो पाउडर होता है उसमें रखकर लेके आते हैं इस मूर्ति को, और उस मूर्ति की पूजा करते हैं ये लोग इस महोत्सव में जो तेलंगाना में किया गया। और ये एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय महोत्सव भी है, याद रखना। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, भारत के किस राज्य में भारत के सबसे बड़ा स्काई वॉक पुल का उद्घाटन किया गया है? तो वो किया गया है तमिलनाडु राज्य में। किस शहर में पूर्वोत्तर क्षेत्र में अपनी तरह का सबसे बड़ा स्टेडियम बनाया जा रहा है? तो वो बनाया जा रहा है शिलोंग शहर में। किस शहर में एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेले का आयोजन किया गया है? नई दिल्ली में। कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बन गया है? तो वो है सीरिया देश।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय राजनयिक लेखक और राजनीतिक फ्रांस को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है? तो बताइए फ्रेंड्स, किस लेखक को दिया गया है फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान? तो राइट आंसर इसका ए, शशि थरूर को। शशि थरूर जो कि भारतीय राजनयिक लेखक और राजनीतिज्ञ है, इनको फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है। और फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान कौन सा है? तो फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान है Chevalier de la Legion d Chevalier de ले लो लेलियन डी, ये फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसको शशि थरूर को सम्मानित किया गया इस पुरस्कार से। और ये पुरस्कार समारोह हुआ था नई दिल्ली में, नई दिल्ली के फ्रांसीसी दूतावास में इस समारोह का आयोजन किया गया था। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, किस भारतीय अभिनेता को इटली के द ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया है? कबीर बेदी को। भारतीय मूल किस उपन्यासकार को सिंगापुर के सर्वोच्च कला सम्मान से सम्मानित किया है? तो वो है मीरा चंद को। किसे हाल ही में हेल्थ केयर संचार में उत्कृष्ट योगदान के लिए पीआरएसआई नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया है? सुगंती सुंदर राज को सम्मानित किया है। किस शहर में राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार 2023 का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है गुवाहाटी शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ ही कमेंट करके बताना आप वीडियो कैसी लगी आपको। क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 119वां सदस्य देश कौन सा बना है? तो बताइए फ्रेंड्स, कौन सा है जो 119वां सदस्य देश बना है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, माल्टा। कौन सा देश है? माल्टा। माल्टा है जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन शामिल होने वाला 119वां सदस्य देश बना है। और आपको बता दें, माल्टा को इसमें शामिल होने के लिए भारत ने आईएसए में शामिल होने के लिए इनका स्वागत किया। माल्टा माल्टा इटली के दक्षिण में भूमध्य सागर का एक द्वीप है, ये इटली के समीप है। कौन? माल्टा, जो कि सागर में स्थित एक द्वीप राज्य है, द्वीप है ये, और ये सबसे बड़ा द्वीप माना जाता है। इसमें तीन द्वीप शामिल है। माल्टा में कितने द्वीप शामिल है? तीन द्वीप शामिल। कौन कौन से हैं? एक तो है गोजो, दूसरा माल्टा और तीसरा है कोमिनो। ये तीनों द्वीप शामिल है जो कि इटली के दक्षिण में, इटली के दक्षिण में है, ये भूमध्य सागर में स्थित एक द्वीप है जो कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला सदस्य बन गया है एक सौ उन्नीसवां। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। किस देश ने हाल ही में दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट लॉन्च किया है? तो ये क्या है? चीन देश ने। किस यूरोपीय देश ने 2024 में अपनी गोल्डन वीजा पहल को बंद करने की घोषणा की है? तो वो है नीदरलैंड देश ने। Kaladan multi modal transit transport project का लक्ष्य कोलकाता बंदरगाह को किस देश से जोड़ना है? तो ये देश को है म्यांमार देश से जोड़ना है।
किस देश में दुनिया का सबसे ऊंचा परमाणु रिएक्टर अनुसंधान स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा बोलीविया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस देश ने अंडर वाटर फोटोग्राफ, किसने under water photograph of the year 2024 का पुरस्कार जीता है? तो बताइए फ्रेंड्स, किसने जीता ये पुरस्कार? तो इसका राइट आंसर है बी, एलेक्स डोनसन ने। डोसन ने जीता है ये, एलेक्स डोसन जो कि स्वीडिश है। स्वीडिश के फोटोग्राफर एलेक्स डोसन को under water photographer of the year award से सम्मानित किया गया, पुरस्कार मिला है under water photograph of the year. इन्होंने वेल बोन्स की एक मंत्रमुग्ध छवि ली है, एक फोटो ली है, उनके लिए इनको ये under water photograph of the year का पुरस्कार दिया गया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। महाराष्ट्र राज्य सरकार के द्वारा प्रतिष्ठित किस पार्श्व गायक को लता मंगेशकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो वह सुरेश वाडकर को। किसे वर्ष 2024 के लिए एथु एजुथोशन साहित्य पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो वो है डॉक्टर एस के वसंधन को। किस प्रख्यात लेखक को प्रतिष्ठित केरल ज्योति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो है टी पद्मनाभ को। किस देश के कार्यकर्ता नरगिस मोहम्मदी को 2023 के नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है? तो वो है ईरान देश की कार्यकर्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत वैश्विक स्तर पर साइबर अपराध के लिए सबसे अधिक लक्षित देश के रूप में कौन से स्थान पर है? तो बताइए फ्रेंड्स, कौन से स्थान पर भारत लक्षित देश में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अस्सीवें स्थान पर है। भारत वैश्विक स्तर पर साइबर अपराध के लिए सबसे लक्षित देश में एक सौ अस्सीवें स्थान पर रहा है। कौन से स्थान पर है? एक सौ अस्सीवें। और आपको बता दीजिए, आईडीसी के अनुसार देश का जो साइबर सुरक्षा बाजार है 2023 में कितना मिलियन हो गया था? तो ये छः पॉइंट छः, छः पॉइंट जीरो छः मिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया है साइबर अपराध। किसके अनुसार? आईडीसी रिपोर्ट के अनुसार देश का साइबर अपराध सुरक्षा बाजार 2023 में कितना मिलियन हो गया था? छः पॉइंट जीरो छः बिलियन डॉलर अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया। आगे इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। साल 2023 में भारत के शीर्ष 10 सबसे सुरक्षित शहरों में सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर है? तो वह कोलकाता। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार किस देश को पानी की कमी के मामले में विश्व का सबसे खराब क्षेत्र माना गया है? तो वह है दक्षिण कोरिया। राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 में बड़े राज्यों की सूची में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो वो है केरल राज्य ने।
अदरिंग एंड बिलोंगिंग इंस्टीट्यूट द्वारा प्रकाशित समावेशन सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत 117वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसके द्वारा लिखित sculpted stones mysteries of Mamallapuram पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो बताइए फ्रेंड्स, किसके द्वारा लिखी गई ये पुस्तक? तो आंसर इसका सी, अश्विन प्रभु। अश्विन प्रभु के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक कौन सी पुस्तक? Sculpted stone mysteries of Mamallapuram, इस पुस्तक को लिखा गया अश्विन प्रभु के द्वारा और प्रकाशित किया गया तुलिका बुक्स के द्वारा इस पुस्तक को प्रकाशित किया गया। और लिखी किसने? अश्विन प्रभु ने। कौन, आपको बता दें इस पुस्तक में जो मामलापुरम जो शहर है इसके बारे में, इसे प्राचीन शहर है, इसको परिभाषित किया गया है इस पुस्तक में। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। किसके द्वारा लिखित कलर्स ऑफ डिवोशन नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो ये पुस्तक लिखी गई है अनीता भरत शाह के द्वारा। किसके द्वारा लिखित Vipin the man behind the uniform पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो ये पुस्तक लिखी गई रचना बिसावत के द्वारा। किसके द्वारा लिखित नई पुस्तक primes the ancestral abode of rainbow का विमोचन किया गया है? तो ये पुस्तक लिखी गई विनोद मकारा के द्वारा। किसके द्वारा लिखित through the broken glass and autobiography पुस्तक का विमोचन किया गया है? ये पुस्तक लिखी गई टी एन सेशन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है ये? आंसर दीजिए। तो विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है तेईस फरवरी को। आंसर हो जाएगा डी। हर साल तेईस फरवरी को विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? तो इस दिन को बनाने का मकसद है कि दुनिया में शांति, भाईचारा, प्रेम बना रहे, इसलिए ये दिवस मनाया जाता है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। पंद्रह जुलाई को क्या मनाया जाता है? विश्व युवा कौशल दिवस। और सत्रह जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय के लिए विश्व दिवस। बीस जुलाई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस और बाईस जुलाई को राष्ट्रीय आम दिवस। चौबीस जुलाई को राष्ट्रीय थर्मल इंजीनियर दिवस मनाया जाता है। अट्ठाईस जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस मनाया जाता है और अट्ठाईस जुलाई को ही मनाया जाता है विश्व हेपेटाइटिस दिवस। उनतीस जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स। तो याद रखना सभी डे को अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस अभिनेता को Dada Saheb Phalke international film festival 2024 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है? तो बताइए फ्रेंड्स, किस एक्टर को दिया गया है ये अवार्ड?
तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी, शाहरुख खान को। शाहरुख खान को Dada Saheb Phalke international film festival 2024 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। उनकी कौन सी मूवी के लिए दिया गया है? तो जवान, उनकी जवान मूवी है, उनके लिए इनको Dada Saheb international film festival में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। उनकी एक फिल्म और थी पठान और जवान, दोनों ही फिल्मों में बहुत ही शानदार प्रदर्शन दिया है। इन दोनों फिल्मों के लिए उनको अवार्ड दिए गए हैं। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। Dada Saheb Phalke international film festival award 2023 में बेस्ट एक्टर का पुरस्कार दिया गया है रणबीर कपूर को। मॉन्ट्रियल 2023 के साउथ एशियन फिल्म फेस्टिवल में किसे बेस्ट लॉन्ग डॉक्यूमेंट्री अवार्ड दिया गया है? तो वो दिया गया है गौरी को। यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है? तो वो मिला है भगवान भरोसे फिल्म को। कौन फिल्म फेस्टिवल 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? कोजी याकुसो को सम्मानित किया गया है। आज का क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्के जड़ने वाले भारतीय कप्तान कौन बने? तो कौन है जो सर्वाधिक छक्के जड़ने वाले कप्तान बने हैं? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। सामान्य ज्ञान डोज देख लेते हैं। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो वो है वेटिकन सिटी, क्षेत्रफल के अनुसार। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो वो है भूमध्य सागर और लाल सागर। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो महासागर की बात हो तो वो है प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। भारत के संघीय क्षेत्र दादरा और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है? तो इनकी राजधानी है सिलवासा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लगी सभी को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए आप हमारे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe, take care.